दोस्तों कुछ समय पहले ये खबर आई कि रूस ने अपने लिए एक नए इंटरनेट का जुगार कर लिया है और वो पूरी दुनिया से लग अपना खुद का इंटरनेट इस्तिमाल करेगा जिसके बाद यूक्रेन से भी खबर आई कि उनके या इंटरनेट की का जा रहा है कि रूस ने अपने देश में आप्शिनल इंटरनेट सिस्टम तयार कर लिया है और इसका प्रयोग भी सफल हो गया है लोगों को जब इसके बारे वो बताया गया तो वो हरान रह गया हाला कि वहां के लोगों ने अपने इंटरनेट सिस्टम के इस्तिमाल के द देश के लोगों जोडने के लिए उसका अपना इंटरनेट सिस्टम पूरी तरह तैयार रहे। रूस के इस प्रयोग से अमेरिका, ब्रिटिन समेट कई देशों ने ये कहते हूँ आलोचिना की है कि इससे इंटरनेट प्रेक अप होगा और रूस अपने ही देश के लोगों पर पूरा नियंतरन रखना चाहता है। इस से पहले चीन और इरान ऐसी कोशिश कर चुके हैं। अब यहाँ ये समझना जरूरी है कि क्या है इंटरनेट और क्या रशिया अपने इंटरनेट को ओन कर सकता है। तो दोस्तों इंटरनेट का मतलब होता है अंतर जाल, लेकिन इससे इसका मतलब क्लियर नहीं हो पाएगा। इससे आप ऐसे समझिए कि ये एक तरह का ग्लोबल निटोर्क है जो कई कंप्यूटर या सिस्टेम्स को आपस में जोड़ता है। इसे आप कई कई कंप्यूटर का जाल कह सकते हैं जो राउटर और सर्वर के माध्यम से आपस में जोड़े हुए हैं। ये विश्व का सबसे बड़ा निटोर्क है जिसमें सूचनाओं और डेटा के आदान प्रदान के लिए ट्रांसफर प्रोटोकॉल के अस्तिमाल किया जाता है। इंटरनेट कहां और कैसे बनता है? अब ये तो आप समझी चुके हैं कि इंटरनेट दुनिया भर के डेटा का एक जाल है। इस केबल दौरा जोड़े होते हैं। बालों से भी पतले इन केबल्स में काफी स्पीड से डेटा ट्रांसपर की ख्यमता होती है। अब मन में ये सवाल भी आता है कि आखिर इंटरनेट का मालिक कौन है? जो बड़े दिल्चस्प सवाल है। अब आप बाजार से कोई सामान लेते हैं तो उसकी खीमत देते हैं। उस सामान का मालिक कोई न कोई कमपनी होती है। किसी सर्वर को लेकर भी यही चीज लागू होती है। लेगन आपने कभी सोचा है कि आप अपने मुबाइल, लैपटाप या कम्प्यूटर में जो इंटरनेट इस्तिमाल करते हैं, उसका मालिक कोई है। BSNL, Airtel, Jio, Vodafone वगेरा तो सर्विस प्रोवाइडर हैं, जिनने आप नेटपेक के लिए पैसे देते हैं, इंटरनेट के असली मालिक नहीं है। अब आप तो ये भी सोच सकते हैं कि इंटरनेट के असली मालिक सरकारे हो सकती हैं, लेगन ये भी सच नहीं है। दरसली है किसी एक व्यक्ति, एक कंपनी, संस्था ये सरकारी एजनसी की संपत्ती नहीं हैं और ना ये सीधे तोर पर असे नियंतरित कर सकते हैं। इंटरनेट पर किसी अकेली संस्था या संगठन का नियंतरन या मालिकाना हख नहीं हैं, बलकि एक बहुत बड़े इन करने के लिए जिम्मेदार होती है, लेकिन यहाँ पर कुछ कंपनिया हैं जो कुछ एडवाइजरी जारी कर, इसके स्टैंडर्स दाय करके इसे बेहतर बनाए रखने में मदद करती हैं। इसलिए अगर रश्या अपने लेग इंटरनेट बनाने की बात करता है, तो वो इंटरनेट की जगा एक प्राइवेट नेट्वर्क होगा जो रश्या के लोगों को एक तरह से खैयत कर रहा है, और साथी पूरा देश बाकी की दुनिया, यानि इन्टरनेट की दुनिया से बार चला जाएगा आज दुनिया के लगबग साले 400 करोड लोग इंटरनेट के इस्तिमाल करते हैं और एक तरह से ये सब इंटरनेट के मालिक हैं इसके लावा बात अगर यूक्रेन की करें तो रूस यूक्रेन के कुछ हिस्सों पर नियंत्रन हासिल करने में खामयाब हुआ ह वहीं यूक्रेन के कुछ इलाकों में इंटरनेट और मॉबाइल टावर्स को बरबात कर दिया गया है इसके वज़य से यूक्रेन के लोगों को इंटरनेट या नेटवर्क की समस्य आ हु रही है और वे अपनों से बाचछीत ये संपर्क नहीं कर पा रहे हैं एसी स्थिय मे यूकरेन के मंत्री माइखेलो फिद औरोब ने एलाउन मस्क को ट्वीट करते हुए मदद की गौार लगाई है अपने ट्वीट में उन्हों लिखा है कि आप मंगल पर घर बनारा चाहते हैं लेगन यार रूस यूकरेन पर खब्जा करने की कोशिश कर रहा है आपके रॉकेट अंतरक्ष में जा रहे हैं लेगन रूस यूकरेन के नागरिकों को रॉकेट लाउंच के जरीए निशाना बना रहा है इसके बाद उन्होंने एलाउन मस्क से इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए यूकरेन के लोगों को स्टारलिंक स्टेशन प्रवाइड कराने के बाद लिखी स्टारलिंक स्पेसेक्स के तहत मस्क द्वारा लॉंच किया रहे सैटलाइट का एक नेट्वर्क है स्टार लिंग के जरीए किसी एक सैटलाइट का स्टमाल करने वाले कस्टमर्स तक सीधे इंटरनेट महुचाय जा सकता है यूक्रेन के उप प्रधान मंतरी के इस ट्वीट के केवल 10 घंटे बाद ही एलाउन मस्क ने ट्वीट किया कि उक्रेन में स्टार लिंग सर्विस एक्टिवेट हो गई है और इस तरह दोनों देशों में जा इंटरनेट की कनेक्टिविटी खत्म हो रही थी तो वहीं फिर से इंटरनेट के नई आप्शन्स दोनों के सामने आ गए तो दोस्तों ये था फूरा रश्या यूक्रेन की नई इंटरनेट कनेक्टिविटी के बारे में आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके ज़रू बताएं साथ इस वीडियो को लाएकर शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें